तो आज की हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं है लूप लूप वी भी हम आपको के अंदर हम आपके साथ discuss करेंगे कि लूप का क्या इस्तमाल होता है क्या होता है कभी कभी आप एक ही कराम को कही साथ है अपको दर्स फाइले खुली है और आपको एक एक करके बंद करना है तो बंद करने का आपने लिदिया वगवू.close equal to truth तो वो एक वक्षित लिए क्राम करेगा ना सारे वक्षित के लिए तो आपको जितना वक्षित उत्मावार रिवीट करना बढ़ेगा तो इसको लूप में डाल देते हैं तो ऐसी ही ऐसी code को जिसको हमें बार-बार टाइप करना है उसके लिए loop का इस्तमाल करते हैं चलिए आपको आपको एक्जांप्पर कुछ बताते हैं जिससे आपको समझ में आएगा है कि loop का क्या use है ठीक है तिसे एक छोटा सा sticker में बनाना छोटा साथ अमने इस टिकर मना लिए मना लिए अब मुझे इसको जो है कॉपी को मैं बच लिखा होते हैं कि हमाई रिक्वार्मेंट होते ही कि इसको दस कोपी चाहिए होता है इसको पंदर को चाहिए होता है तो जब मुझे स्काइब अब क्राम बच लिखा है उसकी हिसाब से मैं इसको कॉपी पेस कर लेता है राइट तो चलिए वही आपको मताते है कि हमें क्या होता है कि हमें ऐसा मैंको बचाहिए जो मैं रन करूं तो जिता हो चाहां उतना बड़ एक के नीचे एक के नीचे कॉपी बेस कर तो डेवलपर में हम वीडियो में स्कों चलते हैं और यहां इंसर्ट करते हैं मुडूल और यहां में लेते हैं सब आरा यह कॉपी जो भी आप बैको नेम देते हैं तो हमें क्या करना है कि यहां से लेकि यहां तक को पहले स्लेक करना है तो रेंज A1 से लेके C6.copy ठीक है और मुझे फिर एक के नीची एक के नीची इसको कॉपी पेस करना है तो उसके लिए हम करते हैं कि रींज A6500.n एक्सेलेस आप डॉट पेस्टिस्पेशल एन यहां पर पेस्ट एजे यह पेस्ट को लिए पेस्टिस्पेशल ठीक अब मुझे क्या है कि अब कर मैं इसको एक रण करूं मालीजे मैं आरण मैको को रण करता हूं त्यान अंदर है रैट लेकिन मुझे एक के नीचे करना था में गलत हो गया है क्यों गलत हुआ है कि हमने इसमें आपसिट का प्रियोग नहीं किया हमें इसमें आपसिट का प्रियोग करना चाहिए था क्या बोलने दो . offset 1,0 1,2 ओगाई इसमें एक लेंग फिटोडना है मुझे पांच बार या दस बार तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि अगर मैं लोग इसमालना करो तो इसको मुझे खाए तो पांच बार मैक्रोड को रण करना पड़ेगा या मैक्रोड के अंदर में मुझे पांच बार कूर लिखे डिष्ट है, तो प्रॉब्म क्या हुआ कि यह तो इस डैनमिक नहीं हुआ, नहीं हुआ, यह तो डैनमिक नहीं हुआ, तो डैनमिक करने ही लिखे करेंगों, तो इसके लिए हम लूप लगाएंगे और हमने यहां पर नेक्स कर दिया अब देखी क्या है तो 4i एक्वल टू वान टू फाइट वान टू फाइट और फिर यहां पर हमने रेंज a1-c6.copy और हर्वित को पेज़ के तो यह फूर क्या है तो लूप दो तरख नहीं होते है एक 4 एक 2 और 4 के भी दो पार्ट है 4i एक 4H इस i के जगहां पर हम नहीं साब से कुछ भी दे सकते तो इसको काउंट में कहते हैं कि लूप कितना बार चला इसकी काउंट यहां पर स्टूर होती है तो पहले बार चलेगी तो i equal to 1 होगा देखिए इसको अगर आप देखना है तो step in फूमत की effort करके देखिए अब देखिए यहां पर i 1 देखिए फिर यह प्रफॉर्म किया अब next check करेगा कि i जो 1 है वो 5 से छोटा या नहीं है 5 से छोटा होगा तो फिर वापस एक बार और रण करेगा ठीक है अब यहां पर देखिए i equal to 2 होगा इसको counter कहा जाता है loop counter कहा जाता है और जितना चाहां आपने उत्रा होगा अब इसमें करना है चाहते है कि मैं अपने इसाब से 5-10-15 करूँ तो यहां पर आप input box का इस्तमाल कर सकते input box और यहां पर देखिए enter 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 कुछ भी रिपीज़े चेक है तो जैसे run होगा improve box देगा अम यहां पर 8 भी आ तो यह 8 पर करन करेगा तो basically loop दो तरह के होते है चलिए loop के आप ए ठीवरिकल पार्ट को समझ ले कि लूप दू तरह के होते है एक होता है लूप प्रार्टिंग पर नहीं होने चाहिए मतलब कि highest to lowest lowest to highest highest to lowest ने सब उपने करता है 5 to 1 नहीं करेगा ठीक है तो यहां पर हमें लूप कहां से और कहां तक रण करनी है इसके लिए यहां पर हमें देना होता है जैसे कि मैंने अभी आदे 1 to 5 दिया 1 to 5 जो भी हम नालें के फिर्दू मों मिला 4 each क्या होता है कि कि पर्टिक्लर object को कि कि पर्टिक्लर object के हिसाब्स है मतलब कि मैंने एक selection कर लिया तो जितने भी selection में cell है उसके हर cell पे चले जितने भी workbook है हर workbook पे चले जितने भी work sheet है हर work sheet पे चले तो यह object के according होता है राइट जैसे कि मैंने mail भेजाता हूँ उस mail में आपने दुर सारे में mail किया हुए close all workbook at once जिसमें अपने team WS as a workbook लिया था और four each का इस्तमाल किया है ठीक है तो मुझे जहां पे object का counting ना पता हो जो की counting क्या है उस case में each का इस्तमाल करते है ठीक है हम यह ने पता ही कितना बार run करना है हम इतना पता है कि जितना object उतना करना है नसीथ है जो भी object है उसके according तो four I और four each confirm है ठीक है और दूसरा इसमें आता है वह आता है इसमें while do है do while and do untake इसके बारे ने हम आगे बताएंगे तो कि फिलहाल समझ जाहिए कि अगर आपके पास object है या आपके पास starting number है तो आप four loop का इस्तिमाल करते है लेकिन आपके पास कोई starting number नहीं है कोई admin number नहीं है या कोई object नहीं है तो आपकोई condition है जैसे कि के column में जब तक number मिलता है तब तक बना loop चलता है ठीक है या एक folder में जब तक file मिलता है तब तक loop चलता है file के अगर में जब तक seats के name मिलता है तब तक work करता है तो do while and do unzip डोनों loop किसी तरह से कान करते है तो नहीं एक जब से है थोला सा difference है while starting condition check करता है और until end we can check करता है इनके बारे हम आगे दिसक्रस करें देकिन सब्सेदाज यूज होने वाला loop यह आपका 4i नहीं है लूप की property 4i है 4i का यूज करके इस मन्त में इतने दिन है उसे seat insert कर सकते है उसके date कर सकते है कर सकते है अभी जो आई का यूज करा करेंगे चलिए जोसे माल दिजीए कि मुझे एक से लेके बारत तक का नहाप रखना है और इतने में months लेन है उन नाम मुझे यहां पर देना है कि यहां पर जैन पर मार्ट अप्धीर माई जून चुबाई इस तरह से चीक है तो मैं एक एक करके लिखूंगा दिखत हो जाएगा यह वी वी के तुरू करना है अचलि इसमें कैसे loop का इस्तिमाल करते है देखी है हम यहां पर देते हैं subject M यहां तो लगाएंगा loop की 4 i equal to चले 1 to 12 चीक है और यहां पर हमने बोल दिए range i a a की साम contracted की i dot value is equal to मैं देरिया यहां पर month main i, 2 और फिर यहां पर next अब देखी इसमें क्या होगा जैसे कि मैंने उपर बताया है कि i पे एक value store होती है जोई counting होती है वो i पे store होती है राइट और मैं बढ़ा कि i एक integer है एक data type है तो हम कहीं इसको use कर सकते जैसे कि मैंने यहां use किया जब पहली बार चलेगी आता i command क्या होगा 1 होगा ति a और 1 मिलके क्या बनेगा a1 yes sir a1 की value month name क्या करेगा 1 को jam में 2 को fat में convert करेगा तो i का इस्तमाल आप इसी तरीके से कर सकते है अगर एक और example दो इसी तरह में कि मान में जिए कि मुझे इस पर sales हमने डाल दिया और यहां पर मैंने अब मुझे यहां पर चेक करना है कि जिद्में भी 50 से ज्यादा है उसकी इसे फी 500 हो नहीं जाहिए जिसे कि मैंने last last class में पाया था अब यहां पर हम लूप क्यों लगाएंगे यहां पर subject करते हैं यहां पर INC back it open अब यहां में लूप देते हैं कि 4 i equal to 2 से अब मुझे इसकी ending position पता है तेज नहीं पता है तो फिर आप end रोला method डालोगे ठीक है और यहां condition होगा कि if रहां रहिए रहिए D के साथ i को प्रमाइंग कि यह dot value is greater than 50 that range e के साथ का सथ को पता ने पता है वापास आई डॉल्ड वाल्यू इच दिक्ट्रो फाइब और यहां पे अन्द और यहां पे नेट अब एक जी आप देखें इसमें कि हमने यहां पे आई को टू से को स्टार्ट किया जैसे कि मैंने बताई कि आई को एज रो नमबर लेकर हमने यहां पे रिजल्ट किये थे आएट अब यहां पे मैं को करता तो प्रॉल्ल म्क्स को होता है कि इसको करता चली मुझे यहां पे प्लास वन कर fulfil हुआ कि तो हम नहीं करने बना वह लाएब ढ tissu से चलो ज़्gamी च्रीथ之前 नहीं प्लास वान को स्टेट इस कहा ओर आ आधा चले आपके सामने के चलता है लेकिन यहां पर आएगा कि यह तो 23 तक ही चल रहा है मुझे किसे बाद चलेगा कि इसकी लास्ट पूजीजन क्या है तो इसको सेलेक्शन में तर इस्तमान करेंगे कि इरेंज दी 55000.AND और इसके वाल हमने कर दिया एक्सलेस अब डॉट रो ठीक है तो आप्सरेज में तो इससे अटमेटिकली जिता जिता देता होगा उत्मान समय जाए इसको ठीक है तो लूप समयना आगे आपको फोर लूप समयना आया है या को और भी डाउट है तो मुझे आप लोग फोर लूप के कम से काम बीस एजांब पर अभी बनाए ही देजिए क्योंकि लूप बहुत इंपोर्टेंट है आप इंटरेनेट में सर्च करों इसी इतला का प्रॉड़ाम माइक्रो कोडिंग आपको हर दूसरा कोडिंग में लूप दिलेगा मैं तक हर कोड में लूप होता है लूप का इस्तमन इसलिए लूप पे आप प्रैक्टिस कीजिए फिर आगे में आपको लूप ने इस लूप पर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आगे चीज़ा समझने लिए तो मुझे लूप के 20 जांपल आपको देनी है तो अभी से लग जाईए